राखी सावंत के पती आदिल को जिडिशल कस्टिडी में भेज दिया गया है राखी सावंत ने आदिल पर इल्जाम लगाया है कि आदिल उसके साथ मारपीट करता है और पैसो का फ्रॉड किया था अब तक खबर आ रही थी कि राखी सावंत के 4 लाख रुपए ही आदिल ने खाए लेकिन आप जो डीटेल सामनी आई है वो बेहर चौका देने वाली है आदिल ने राखी सावंत के साथ ऐसा धोका किया है कि राखी की सालों की मेहनत को डुबो दिया है और इस इस्तिती में राखी सड़क पर भी आ सकती है उन्हें अभी और मेहनत करनी पड़ सकती है राखी सावंद की तरफ से अच दो विडियोस सामने आई हैं जिसमें आदिल से राखी सावंद पूछती है कि मेरा पैसा कब चुकाओगे डेड़ करोड रुपया तो आदिल कहता है कि चार महीने के अंदर तुझे तेरे पैसे रेटर्न कर दूँगा इसके बाद एक और विडियो है जिसमें आदिल बताता है कि उसने राखी सावंद के डेड़ करोड रुपय छे लक्षरी गाडियों में इन्वेस्ट किये ये गाडिया मरसीडी से लेकर वॉल्वो थी और इन सभी गाडियों को लेने के बाद आदिल इन गाडियों को बेचने अधर था वो मुनाफय सहित राखी सावंद को देने वाला था लेकिन आदिल ऐसा नहीं कर पाया इस वीडियो में राखी सावंद ये बी कहती नजर आती है कि मेरी जो कमाई है वो मेरे महनत की कमाई है मैंने जिस्म बेचकर ये पैसा नहीं कमाया है मुझे मेरा पैसा वाप यह विडियो रिलीस किये हैं जिसमें आदिल मानता नजर आ रहा है कि हाँ तुम्हारे पैसे हैं और मैं तुम्हें जल्द ही लोटाऊंगा राखी सावंत ने अपने बैंक स्टेटमेंट भी पेश किये जिसमें साफ नजर आ गया कि आदिल को राखी सावंत के अकाउंट से कहीं सारे पैसे ट्रांसफर किये गए हैं यानि कि आदिल ने ना सिर्फ फिजिकली राखी सावंत को टॉर्चर किया है बलकि फिनैंशली भी राखी सावंत को धोखा दिया है और राखी सावंत का डेड़ करोड रुपया डुबो दिया एक रुपया भी रिटर्न वापस नहीं किया इतना ही नहीं आदिल ने तो राखी सावंत के सामने जूठी कुरान शरीफ की कसम भी खई राखी सावंत की तरफ से ही एक वीडियो सामने आया है जिसमें आदिल कुरान शरीफ पर हात रख कर कहता है कि मैं तुमसे सच्चा प्यार करता हूँ तुम्हारे सिवा किसी और से शादी नहीं है मेरी और ना ही कभी करूँगा इसके अलावा जो तुम्हारे साथ बिजनस किया है या जो तुम्हारे पैसों से बिजनस किया है उस बिजनस में भी मैं तुम्हें धोखा नहीं दूँगा कुराने शरीफ पर हाथ रखकर कसम खाने के बावजूद भी आदिल ने राखी को धोखा दिया में एक सीधी साधी मेरे खोन की कमाई है मेरे जेवर बेच के दिये मैंने